तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टेंथ क्लास के अ हिंदी का चैप्टर नंबर एट पढ़ाने जा रही हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट के साथ साथ आसान है। देखिए, इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि आप लोग को एग्ज़ाम में इस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछना ही पूछना है। एक ना एक क्वेश्चन पक्का है कि पूछेगा। उसके साथ साथ आसान है। क्यों आसान है, ज़रा चैप्टर का टाइटल तो पढ़िए। चैप्टर नंबर एट का नाम है बच्चे की दुआ, यानी कि ये चैप्टर जो है एक दुआ है, वही वाला दुआ, लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी। आप लोग सुने भी होंगे, बहुत ही फेमस ये दुआ है। अगर नहीं सुने हैं तो आज के इस वीडियो में आप लोग सुन लीजिएगा, ठीक है। तो ये चैप्टर जो है एक दुआ है, जिसको हिंदी में बोलते हैं हम लोग प्रार्थना और इंग्लिश में बोलते हैं प्रेयर। आप अपनी ज़िंदगी में एक ना एक बार ज़रूर प्रार्थना किए होंगे और स्कूल में भी प्रार्थना यानी कि प्रेयर करवाया जाता है, तो एक ना एक बार तो ज़रूर प्रेयर किए होंगे, तो उसी को बोलते हैं हम लोग दुआ करना। देखिए, हिंदू धर्म में होता है प्रार्थना करना, भगवान से प्रार्थना की जाती है, और मुस्लिम धर्म में होता है दुआ करना, खुदा से दुआ की जाती है। तो आप इस चैप्टर को तीनों नाम में से कोई भी नाम बोल सकते हैं, या तो आप दुआ बोलिए, नहीं तो प्रार्थना बोलिए, नहीं तो प्रेयर बोलिए, बात तो एक ही है, तीनों का मतलब एक ही है, बस लैंग्वेज चेंज है। हिंदी लैंग्वेज में प्रार्थना, इंग्लिश लैंग्वेज में प्रेयर और उर्दू लैंग्वेज में दुआ। और जो लोग पहले से इस दुआ को सुने हैं और जो नहीं सुने हैं एक बार भी, वो तो आज के इस वीडियो में सुन ही लेंगे, जान ही लेंगे, लेकिन उसके साथ साथ आप इस दुआ का मतलब भी जानेंगे। देखिए, इस दुआ को पढ़कर, एक एक लाइन पढ़कर मैं आप लोगों को उसका मीनिंग, मतलब भी बताऊंगी, अर्थ, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है। इस दुआ का कोई भी दो लाइन उठा लेगा और बोलेगा कि इसका अर्थ बताइए, अर्थ लिख कर बताइए, तो आप लोगों को बताना पड़ेगा। तो इस दुआ का हर एक एक लाइन का अर्थ मालूम रहेगा, मतलब मालूम रहेगा, तभी तो आप लोग लिख कर आएंगे ना एग्जाम में। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आसान है, इसीलिए मैं आप लोगों को शुरू में ही बोल रही थी, ठीक। देखिए, बच्चे की दुआ, टाइटल से आप लोगों को लग रहा होगा कि ये जो दुआ है वो सिर्फ बच्चों के लिए बनाई गई है। अगर आप लोग ऐसा सोच रहे हैं ना तो ये बिल्कुल भी गलत है। ये जो दुआ है, ये प्रार्थना, ये सभी लोगों के लिए है, सिर्फ बच्चे के लिए नहीं है, बच्चे बूढ़े सभी लोगों के लिए है ये प्रार्थना। और इस प्रार्थना के लेखक का नाम जान लीजिए, इस दुआ के लिखने वाले हैं mohammad iqbal, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को ध्यान रखना है। और ये जो दुआ है, मैं आप लोगों को बता दूं, इस दुआ के ज़रिए, इस दुआ के माध्यम से ये बताने की कोशिश की गई है कि एक बच्चा जो है वो खुदा से कैसे दुआ मांगता है, बच्चे को खुदा से कैसे दुआ मांगनी चाहिए और दुआ में क्या-क्या मांगना चाहिए, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो है ना इस चैप्टर में बताई गई है। इस चैप्टर में ये भी बताया गया है कि बच्चे जो हैं वो दर्दमंद और ज़ईफ़ लोगों से मोहब्बत और भलाई करने का संकल्प ले रहे हैं। उसके बाद खुद को बुराई से बचाकर नेक राह पर चलने की दुआ जो है खुदा से मांग रहे हैं बच्चे, ठीक है। तो इस चैप्टर को पढ़कर लास्ट में आप लोगों को यही मालूम चलेगा कि हमें खुदा से जो है किस तरह दुआ मांगनी चाहिए और दुआ में क्या-क्या मांगनी चाहिए। बहुत ही आसान है, इंटरेस्टिंग है, सिंपल दुआ है, आप लोगों को बहुत जल्द समझ में आएगा। तो चलिए मैं आप लोगों को पढ़कर एक एक लाइन का मैं आप लोगों को अर्थ बताती हूँ।
देखिए, शुरू शुरू में mohammad iqbal लिख रहे हैं कि लब पे आती है Dua ban ke tamanna meri, ज़िंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी। इसमें बोला जा रहा है कि मेरी जो तमन्ना है, मेरी इच्छा, ए खुदा मैं तुझसे जो कुछ भी मांगना चाहता हूँ ना, या फिर मैं तुझसे जो कुछ भी मांगना चाहती हूँ, मेरी इच्छा जो है मेरे लब यानी कि मेरे होंठ पर Dua बनकर आती है और तुझसे यही Dua मांगती है कि ए खुदा तू मेरी ज़िंदगी को शम्मा की सूरत कर दे, यानी कि मेरी पूरी लाइफ, मेरी पूरी ज़िंदगी को एक चिराग की तरह रोशन कर दे। ठीक है, दूर दुनिया का मेरे दम से अंधेरा हो जाए, हर जगह मेरे चमकने से उजाला हो जाए। यानी कि इसमें बोला जा रहा है कि दूर दुनिया का मेरे दम से अंधेरा हो जाए, यानी कि ए खुदा तू मुझे इतनी शक्ति दे कि मेरे दम से इस दुनिया में जितने भी अंधेरे हैं ना वो दूर हो जाए। मैं इतना पढ़ूँ, मुझे इतना ज्ञान मिले कि मैं ज्ञान पाकर इस दुनिया के अंधेरे को दूर कर सकूँ, इस दुनिया में जितने भी अज्ञानी लोग हैं जो पढ़े लिखे नहीं हैं उनको ज्ञान बांट सकूँ और इस दुनिया के अंधेरे को दूर कर सकूँ। हर जगह मेरे चमकने से उजाला हो जाए, यानी कि मैं जहाँ भी जाऊँ मेरे चमकने से सभी जगह उजाला हो जाए। मैं इतना ज्ञान लूँ, इतना मैं पढ़ाई और लिखाई, इतना पढ़ूँ, मैं इतना शिक्षा लूँ कि मेरे चमकने से चारों तरफ उजाला रहे। वो मेरे दम से यूं ही मेरे वतन की ज़ीनत, जिस तरह फूलों से होती है चमन की ज़ीनत। यहाँ पर बोला जा रहा है कि जिस तरह फूलों से चमन यानी कि बगीचे की शोभा बढ़ती है, बगीचे की खूबसूरती किसकी वजह से होती है, फूल से ही ना होती है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि जिस तरह फूलों से एक बगीचे की शोभा बढ़ जाती है, उसकी खूबसूरती होती है, बिल्कुल उसी तरह या खुदा तू मुझे इतनी शक्ति दे, इतनी ताकत दे कि मेरे दम से जो है ना, मेरे दम से इस वतन की ज़ीनत बढ़े, यानी कि इस वतन की शोभा बढ़े, इस वतन की खूबसूरती बने, इस वतन में मैं अपने भारत देश में कुछ अच्छा काम करूं जिसकी वजह से मेरे वतन की खूबसूरती बढ़े। ज़िंदगी हो मेरी परवान की सूरत या रब, इल्म की शम्मा से हो मुझको मोहब्बत या रब। यहाँ पर बोला जा रहा है कि या रब, या खुदा तू मेरी ज़िंदगी को परवान की सूरत कर दे, यानी कि मेरी ज़िंदगी जो है ऐसा कर, इतनी शक्ति दे कि मेरी ज़िंदगी जो है वो परोपकार हो जाए, यानी कि मैं अपनी ज़िंदगी में जितने भी गरीब और ज़ईफ़ लोग हैं उनको दान करूं, कुछ दान करूं, मैं गरीब और ज़ईफ़ बूढ़े लोगों की हेल्प करूं, उनकी मदद करूं, मेरा जो ज़िंदगी है वो लोगों की मदद करने में गुजरे। इल्म की शम्मा से हो मुझको मोहब्बत या रब, और इल्म की यानी कि शिक्षा, शिक्षा की चिराग से मुझको मोहब्बत हो, मुझे पढ़ाई लिखाई में मेरा दिलचस्पी हो, मुझे मोटिवेशन मिले पढ़ाई लिखाई करने की, और मैं सबसे ज़्यादा अपने पढ़ाई पर ज्ञान पाने की कोशिश करूँ, मैं सबसे ज़्यादा अपनी पढ़ाई पर ध्यान दूँ, ऐसा मुझे शक्ति दे। ठीक है, मुझे सबसे ज़्यादा पढ़ाई से मोहब्बत हो, या खुदा मुझे इतनी शक्ति दे कि मैं सबसे ज़्यादा पढ़ाई शिक्षा पर ध्यान दूँ और मुझे पढ़ाई से मोहब्बत हो। हो मेरा काम गरीबों की हिमायत करना, दर्दमंदों से ज़ईफ़ों से मोहब्बत करना। यहाँ पर बोला जा रहा है कि मेरा ए खुदा तू मुझे इतनी शक्ति दे कि मेरा काम जो हो ना वो गरीबों की हिमायत करना हो, यानी कि जितने भी गरीब लोग हैं उनकी भलाई करना हो, उनकी मदद करना हो, दर्दमंदों से, यानी कि जितने भी दर्दमंद लोग हैं, जिनको कोई ना कोई प्रॉब्लम है, कोई ना कोई परेशानी है, और जितने भी ज़ईफ़ यानी कि बूढ़े लोग हैं उनसे मेरा काम जो है उनसे मोहब्बत करना हो, उनकी भलाई करना हो, उनकी मदद करना हो। ठीक है, मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको, नेक जो राह हो उस राह पे चलाना मुझको। ये लास्ट लाइन है और इसमें बोला जा रहा है कि ऐ मेरे अल्लाह तुम मुझे हर बुराई से बचाना, और उसके बाद से जो नेक राह है, राह मतलब होता है रास्ता, तो जो सच्चा और अच्छा नेक रास्ता है उस पर मुझे चलाना। जब भी, भी मैं अपने रास्ते से भटकूँ, नेक रास्ते से भटकूँ ना, तो मुझे वापस नेक रास्ते पर लाने की मुझे शक्ति अता फरमाना। मेरे मौला, मेरे अंदर कभी भी लोगों के प्रति जो है ना बदले की भावना या फिर ईर्ष्या जलन मेरे अंदर ना आए, मैं हमेशा नेक रास्ते पर चलूँ। ठीक है, तो ये था आप लोगों का पूरा का पूरा दुआ प्रार्थना जो कि mohammad iqbal ने लिखा था। कितना खूबसूरत और कितना मतलब वाकई में ये दुआ लिखा गया है, हर चीज़ बताया गया है। देखिए यहाँ पर सभी के लिए दुआ मांगी गई है, यहाँ पर जो बच्चे हैं वो खुद के लिए भी दुआ मांग रहे हैं कि ए खुदा तू मुझे नेक रास्ते पर चलने की ताकत अता फरमा, और मैं दुनिया के प्रति जितने भी दुनिया में लोग हैं उनके प्रति मेरे अंदर स्नेह यानी कि मोहब्बत जगह, मैं दूसरों की भलाई करूँ, दूसरों की बुराई ना सोचूँ। देख रहे हैं कितना अच्छे तरीके से mohammad iqbal जो है इस दुआ यानी कि इस प्रार्थना को लिखे हैं। तो I think जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया। अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से वीडियो को शेयर करना है आप लोगों को, जितना ज़्यादा हो सके अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उन्हें ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। ठीक, तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।